नमस्कार दोस्तों, मैं घंश्याम पंडित, मैं सेवा निबरीत बैंक परबंदक हूं और मेरा घर देव घर जारकन के अंतरगत पड़ता है। मैं पिछले 11 साल से डायवेटिस से ग्रसित था। मैं बहुत चिन्तिद भी रहता था। क्योंकि इसके बारे में मैं ऐसा सुना है कि डायवेटिस एक बर जब हो जाता है तो वो लाइफ लाइप लॉंग जो है वो चलता है। एक योर नहीं होता है। तिस्ते मेरी चिन्ता भन हुई रहती थी एलोपेथिक मेडिसिन में लेता था एलोपेथिक मेडिसिन लेने से हमारा कंट्रोल तो हो जाता था जो रेंज है उसके नीचे आता था लेकिन उससे और दुसरे ढंग की परिशानी मेरी बढ़ जाती थी मैं दिनों दिन मेरा हेल्थ जो है वो डिटोरियेट करते गया और खासकर के इधर एक साल से स्वास्त मेरे जादे गिरने लगा तो मैं थोड़ा बहुत चिंदित था फिर यूट्यूब के माध्धम से मुझे पता चला डॉक्टर एक एराई के भड़े में फिर मेरे एक लिए वो यह पूरी तरह से क्यूरेवल है मैं ने डप्टर सहाब से मिलने की का निश्चे किया और मैं डप्टर सहाब से मिला उन्होंने जो मुझे आस्वासन दिया भरोसा दिया उनसे बात करने के बाद मुझे लगा कि यह बिल्कुल ही गम सही है उन्होंने मुझे कहा कि मुझे आप अपना तीन महिने का टाइम दे जा दे रहीं तीन महिना में ही आप देखेंगे रिजल्ट आपके फेवर में होगा और आप जो है क्योर हो जाएगे मैंने डप्टर साब पर भरोसा किया और पिछला तीन महिना से मैं पारफ फरवरी 2023 को मैं डप्टर साब से मिला और उस समय से मैं ट्रीटमेंट डप्टर साब के अंडर मेला करके प्रारम किया सुर्वाक में जो अंग्रेजी दवाई मेरी चल रही थी वो दो सप्ता तक देरे देरे उसको रेड्यूस डप्टर साब करते गए और करीब तीन सप्ता में वो पूरी तरह से अंग्रेजी दवाई बांध कर दिये इस दवरान परतेक सप्ता मैं अपना सुगर टेस्ट कराता था और रिपोर्ट बहुत ही स्वंतोस जनक रिपोर्ट आता था लवग 95 कभी 100 कभी 105 इस तरह से रिपोर्ट आया पिछला 15 दिन से ड़क्टर साब का जो मेडिसीन चल रहा था वो भी बंध है 15 दिनों से कोई मेडिसीन मेरा नहीं चल रहा है और मैंने फिर रिपोर्ट कराया पेतलोजिकल टेस्ट कराया तो इसमें भी फिर पिर नाइंटी मेरा आया खाना खाने के बाद तो मैं बहुत संत पूरी तर से क्योर नहीं हो सकता है डायवेटिक लेकिन ओफरम मेरा तूट गया और आज मैं बहुत संतुष्ट हूं सब्मों से ये निवेदन करूंगा अगरह भी करूंगा कि जो भी डायवेटिक से पूरित हैं इसे गरसित हैं वो एक बार हमारे डप्टर साब एक राय जो भागलपूर में अपना समय बहुमूल समय देते हैं इनसे जरूर मिलें और अपने जिंदगी का एक खुस्नमा सफर तै करने के लिए